नमस्कार दोस्तों आपका एक बार प्रसे स्वागत है हमारे युटूब चैनल में दोस्तों अजमेंए आपको बधाने जा रही है कि कैसे आप सिर्फ एक लौंग से कर सकते हैं तो भी अपने वश में किसी भी इंशान पुर्णी प्रेमी हो या पिर कोई ऐसा वेक्ति हो जिसे आप बेन तहाँ प्यार करते हूं एक ऐसा उपाय जो कि सिर्फ और सिर्फ दो मिनट में अपना असर दिखाता है इस को करने के दो मिनट के अंदर अंदर ही आपका जो प्रेमी है वो आपकी प्यार में दीवाना हो जाएगा उसे आपसे इतना जादा प्यार हो जाएगा कि वो आपसे 24 खंटे मिलने के लिए तडपने लग जाएगा चाहे कोई लड़की हो या कोई लड़का हो आपके प्यार में वो बहुत ही जादा तडपेगा आपके प्यार में दीवाना हो जाएगा और जब आप चाहेंगे, जब जैसा आप चाहेंगे, वो करने के लिए तयार होगा. तो इसके लिए आपको एक मंतर का उचारण करना होगा, लेकिन उससे पहले दोस्तों, मैं आपको बता दू, उसे करने का तरीका. आपको क्या करना एक लॉंग लेनी है और उसके बाद एक आपको लेनी है रोली और उसके बाद उस मॉली में आपको इसको बांध देना है आपको एक मॉली लेकर मॉली जो धागा होता है जो हम लोग पूजा में भी इस्तमाल करते हैं उस पर उसमें लॉंग को इस तरह से गांट लगा देनी है और उसके बाद दोस्तों आपको इस ऐसे टाइट बांध देना है आप देख सकते हैं इस तरह से टाइट इसे बांध द लेकिन उगली पर लपेटने पर क्या होगा कि दिन में ये जब आप मुछ काम करेंगे तो ये गेड़ जाएगा लेकिन कलाई पर बांध कर आप इसे रख सकते हैं कम से कम छे से आठ घंटे के लिए आपको इस अपनी कलाई पर बंधी रहने देना है और उस समय आपको मंतर का उचारन करते जाना है मंत्र है वंग वंग वशी भूतस्य मंभिद्यम इस मंत्र का उच्चारण करते करते आपकी कलाई पर ये बंधा होना चाहिए जब आपका मंत्रों का उच्चारण हो जाए एक हजार आठ बार तब आपको इसे खोड़ना है इसमें से निकालना है और उसके बाद उस व्यक्ति को खिला देना है जिसे आप अपने वश में करना चाहते है वो व्यक्ति जैसे ही इस लॉंग को खाएगा आपके वश में आ जाएगा सिर्फ दो मिनट के अंदर अंदर आपको मैं यह मंत्र लिख के बता देती हूं इस मंत्र को आपको करना होगा दोस्तों मंत्र है वंग मं विद्यम इस मंत्र का उचारण एक हजार आट बार जबाब करेंगे तो यह लॉंग फूरी तरह से अभी मंत्रित हो जाएगी और जिसी भी आप इसे खिलाएंगे वह आपके वश में आ जाएगा तो आप इस उपाय को कीजिए और अगर आपकी कोई और समस्या है आप हम से कुछ और पूछना चाहते हैं तो आप हमें कॉल कर सकते हमारा नंबर आपको स्क्रीन पर नजर आ रहा होगा आज की वीडियो में बस इतना ही दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में धन्यवाद